आज के हमारी इस class में हम बात कर रहे हैं VVA Micro Programming जी या हम discuss करेंगे आपके साथ VVA Micro Programming के बारे basically क्या होता है VVA क्या course है चलिए इसके बारे में पहले discuss करते हैं सबसे पहले हम जो आपको advertisement भेजे थे उसको एक बार समझाते हैं एक VVA Micro Programming की group class है और group class होने से एमस समझे कि मैं चीजे को चीजे को छोड़ दूंगा जी नहीं group class है फिर भी हर एक चीज मैं आपको cover करो आप सभी को मेरा वाइस आ रहा है clear वाइस पर प्रालम तो नहीं है अप इस चलिए ओर आप लोग को नोट करने की ज़ड़र्वर्वर्वर्व नहीं है हरह क्लास के बाद पॉसके रिकर्डिण बिलेगी मतलब कि क्लाष लाइभ हो। है क्लास हमारां लाईव है था सीज़ के बाद आपको रिकोर्डिण को बाइभी कि जाएगे कि रिकॉर्टिंग देने का पॉपस होता है कि आप क्लास के समय कुछ चीज मिस्स कर गए या फिर हर एक चीज तो याद बुद्धी नहीं है याद नहीं रहा ऐसे केस में आप उसकी अपनी हिसाब से कि रैक्टिस कर सके कि अब यहां पर हम बात कर रहे हैं कि जो मैंने प्रोग्रामिंग क्लास है जिसमें हम ग्रूप के जरिये आपको बढ़ा रहे हैं ग्रूप मतलब की मेरे ग्रूप में तक्रीवां कर रहे ह always 15 लोग 6 बार्हे लोग के आसपास होते लिए 15 ज कर नहीं कभी कभी जाता है कभी नहीं कर नहीं गया चैने करें दो तो यहां पर हम बात करेंगे फक्क्र सेनरे बातार आप होगा देखने सता यहां ने सबनेमेजिक देखने क्थे होगा जबética publik जो सब्वाइब उने लूस्यतले क्प्र यह उनमने मैस्गें मणें आउट्लोर नींटलेटा इस द्लेक्षेल होगा और दस से ऊपर लाइट प्रोजेक्ट होंगे अब अब लोगों की ग्रूप में या आपनों बूलेंगे तो वाटसप पे कोर्स आउटलाइंग में भेज देता हूं जो मैं इसमें कवर करूंगा और उसको एक्स्प्लीन भी कर देता हूं कि इसके अंदर में क्या क्या टॉपिक कवर हो तो मैंने आपको वाटसप पे ग्रूप में कोर्स कंटेंड बेख दे कुछ लोगों कोर्स कंटेंड नहीं लिया था इसमें यह हमारा कोर्स कंटेंड है जो की कवर होगा हमारी क्लास है तो सबसे पहले बात करते हैं कि वीवे माइक्र प्रगामिन का जिसमें आप देखेंगे तोटल इसमें आपको 11 module दिखेंगे दिखेंगे उसके अंदर में सबसे पहले आता है मुझांट को समझेंगे को कि आप लोग मुझा लोग प्रगामिंग से नहीं है तो सारे बेसिक के बारे में डिसकर्स करूंगा उसके बाद बीवी करने के बारे में डिसकर्स करेंगे कि लूप के बारे माइक्रो चल जाए या इसे आटोमेशन जो है हम यूज करेंगे उसके बाद करेंगे उसके बाद करेंगे फॉबर टेबल कैसे अटोमेट करेंगे करेंगे यूजर फॉप पॉप पकैसे बनाएंगे इसके बारे में डिसकर्स करेंगे इस तरह की उच्छा करेंगे और आता है डेटावेस अग्लिकेशन हैं जिसे हम इमेल अटोमेशन बताएंगे लिए वर्ड के साथ नोट पैड के साथ और वीजिए अब क्या है कि मैंने बाकी टीटर के तरह एक एक लाइन एक चीज़ को यहां पर डिफाइन नहीं किया हुआ है तो कुछ ऐसा नहीं कि जो है उतना ही कवर होगा यह हमारा मिनमम यह है मतलब कि इतना कम से कम करेंगे इसके अलावा भी चीज़े अगर आपको लगती है कि आपके कोर्स करता है तो आप एड़ कर सकता है तो इसके लिए टॉंट बड़ी रहा है जो टॉपिक्स मैंने दिये हैं वह सारे कर सारे कवर करें अब बात करते हैं से की सुमिद जी का प्रॉलम था कि उनके पास 2016 है देखे एक्सल पुराना हो या नया हो वीडिये से कोई फर्क नहीं पड़ता है कि वीडिये प्रग्रामिंग संग में सेन वर्क करता है वो इस चीज़े में डिपने वर्ली से माल लिजी के साथ रण किया आपने वीडिये की साथ रण किये जो अंदर अब लेबल नहीं तो और दीवाबर जी प्लीज अपना कैम्रा और कीजिए तो ऐसे चीज़ों में एरर आ सकते हैं कि एक्सल बर्जन यहां पर कोई ऐसी प्रॉब्लम के लिए नहीं करती है अब बात करते हैं बीवीए के भाड़े में कि बीवीए है कि थोड़ी चीज़ इंफोमेशन हम लेते हैं अब यहां पर देखेंगे वीवीए का फुलफाण होता है बेशिक ठोट अप्लिकेशन बतादू आपको यह आपका वीवीए नहीं है यह आपका डीवी डाट नेट नहीं है यह आपका अजीवी इस्टूडियों कि आप VV6, VV.net, VV Studio की मदद से आप एक नए प्रोग्रामिंग बनाते हैं, नए एक प्रोग्राम बनाते हैं, बनाते हैं, वर्ट VVA के केस में हम कोई शॉफ्टेर नहीं मनाएंगे, हम VVA के केस में MS Access के अंदर, Microsoft Office के अंदर, ने टूल्स डेवलाप करेंगे, जो मैं VVA बनाएंगे, वो सिर्फ आपका MS Office पे ही चलेगा, वर्ड, एक्सल, पाउपाइंट, आउटलूप, इस पे चलता है, लेकिन मैं आपको सिर्फ एक्सल वाला VVA कराएंगे, अला कि बाकी VVA में आपका 45-50% सेम होता है, ऐसा नहीं कि आपको पूरे अलग हो जाता है, लूप सेम चलता है, कंडीशन सेम चलता है, वी भी का क्पोरेंट है, वो सेम चलता है. आपको आवाज आ रही है, अलो, आपको आवाज आ रही है, अलो, आवाज चलता है, अलो, आपको आपको अप्लिकेशन्स है, लाना água और बीटेटीज़ों वोटाएं से इसे वार्ट वेंद आपका डिटा दिडा गला रहेक्णा Hand missile करना एंडिल मोर्ड एंडिसेटीब घ्रस्ञाइन अच्छेश ढब्लिकेशन में लेके आना है यह किसी डेटा पड़ा है वहां से डेटा लाना है यह क्लियर प्लीज चैट ना करें आप माइक अनिम्यूट करके जो पूछना चाहा है पूछ सकते को कि वह स्क्रीन नहीं एक स्क्रीन के दोनों पर नहीं देख सकता इसलिए मैं कोडिंग पढ़ा हूं आपकी चैट पर दिक्कत हो जाती है इसलिए माइक आप लोग पूछ सकते हैं और किसी की वाइस में प्रॉब्लम है तो उनका इंटरनेट प्रॉब्लम हो सकता है क्योंकि मेरे एंट से प्रॉब्लम होता तो सभी को है क्या सब्सक्राइब तो जिएक प्रॉब्लम है उनकी इंटरनेट पर चले जाए जहां नेट पर अच्छा है या फिर इंटरनेट चेक करें कि इंटरनेट चलने वाले कोई और अप्लिकेशन तो नहीं फोल रखें यहां पर हम बात करते हैं कि एक्सल के अंदर में आपर मांगे एक ट्री से सबसे पहले बनाएंगे क्या बनाएंगे मायक्रोट अब मायक्रोट जो काम को आप मैनुवली करते हैं उस काम को एक सिंगल क्लिक पर कर देता है अब लेंसर एक्जामपल चलिए एक छोटा सा एक्जामपल तुम्हें देरता हूँ चोटा सा जड़ा बढ़ाने कि आभी आप लोगों के पास प्रोग्रामिंग नॉलेज नहीं है इसलिए एक छोटा सा डेटा में आपके साथ बना रहा हूँ कि माल लिजे कि आपने अपने कलिक को बोला कि भाए मुझे इस वीक का डेटा दे दो चाहिए इस साल का डेटा आपके कलिक नहीं का किया अलग अलग फाइल भी हो अब हर शीट का जो भी है बिल्कुल सेम है डेटा टाइप सेम है अलग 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 अब मुझे यहां डेटा सीट को इसके ऊपर लगानी है या कुछ रिपोर्ट जनीर करना है तो मुझे सारा का साथ यहां पे पूजा कितना है तो अब यहीं पर प्रब्लम आती है कि अलग अलग सीट पे मेरा डेटा है इन डेटा को यहां एक जगह पे हम कमाइंड कैसे करें एक जगह पे हम कमाइंड कैसे करें अब मैनुल करते हैं तो चलो यहां पर पांसाज सी डेटा है तो आप कर लीज़ेगा लेकिन ऐसा हो सकता है कि प्रदा साथ हो सत्तर हो सो हो बो सो हजार हो दिकत हुजाएगी न सर्थ इसके लिए हम माइक्रो डिफाइन करेंगे हम जाएंगे डेवलपर में जो काम हम मैनू कुछ क्या करें तो यहां पर लिखा कि फॉर आइकवल कुछ चले वन टू शीट डॉट काउं जितनी शीट है उससे कम सिंपल इंग्लिस लैंग बेज है कोई ऐसा नहीं है कि आपको और टांजलेट करना पड़ेगा ऐसा सिंपल है कि शीट आई डॉट सेलेक्ट रेंज ए वन डॉट करेंगे वापस शीट डेटा पर आएंगे डॉट सेलेक्ट सबसे नीचे जाएंगे रेंज ए पैंसट अजार यह दसलाग दॉट एंड एक्सलेक्ट ond dot OPSET 1 ,0 dot paste spatial or activenCell dot entire wordt dot सब्सक्राइब लिख दीजिए एम एस जी वाक्स कि डेटा है से पंप आएगी कि अब एक हेडिंग मैंने डिलीट कर दिया है तो एक हेडिंग नॉर्मली मैं लिख रख देता हूँ अब देखे इस लाइन को जैसे मैं रंड करूँगा इस जैसे रंड करूँगा आप देख सकते हैं कि अब तस सारा डेटा यहां पर क्रम पाई है हो गया है और आप देखें कि कोटिंग करने में मुझे पांस मिनट कर दो मिनट भी नहीं लगे है कि क्या इंदे टू मिनट्स हम ने कुछ चरपांस लाइन की कोडिंग की और डेटा कुले अब आप लोग बोलेंगे इसमें कि अगर डेटा अलग हो तो उसा चीज़े यहां प हमने जो भी प्रोशीजर करते हैं मैनुवल ही उसको मैंने इस तरह के दिए कोड में डाल दिया जब मैं इस माइक्रो को रन करूंगा रन होते ही हाफता क्या होगा वह सारा प्रोशीजर रन होगा जो काम हम घंडों में करते हैं उस काम को कुछ सकेंट्स या कुछ मिनट के जंदर करके देदेगा अब यहां पर एक और जानने के भी यह सीखना क्यों जरूरी इसके दो फैक्टर नहीं सब्सक्राइब कर देंगे हमने क्या बोला कि इसको मोडिफाई अपने सिच्वेस्टी अकॉर्डिंग किया जा सकता है ना सब्सक्राइब इस चीज़ें क्लास में बताएंगा अभी आप नहीं जानते ना अभी पर चान लीजिए कि वीवीए से ऐसा हो सकता है वीवीए क्या है कि आप काम जो घंटों में कर रहे हो उसको कुछ सेकेंट्स में कर दा दिशो के उद्समा जानें और किसके थूरू होता है माइक्रोग करते हैं तो मैं अब मैं यहां पर एक चीज़ और समझाना चाओंगा कि कुछ लोगों के अंदर करते हैं तो क्या करता है कि आपके माउस और कीवोड के एक्शन को कोड में कर लीजिए और वीवीए हम कुछ से कॉड लिखते दोनौं के में बंदे माइक्रो ही है अब अब करता है तसी तरह से और अपने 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 बोरेट को बना घीजिए जब उसको त्रिगर कीजिएगा तो जो काम अगर आप कई स्पीर आपकी दो किलोमेटर की है वो कई स्पीर तोस याइक स्मझ जाए इस कि अब यहां पे दो चीजे को हैं यहां के मैं बोलना था आपने बीची म्याने बूल हैं कि वी यह पर इना क्यों जोड़ी इसके दो थैंकर जोब प्रश्टिटिए अगर आप कही जॉब कर रहे हैं या कही पर जॉब स्विच करना चाहते हैं नई अप्रोटिक पूजना चाहते हैं तो वीवी आपके लिए प्लस पाइंट कोई कंपणी आपको हायर करती एक्षल बेस पे जिनके एक्षल के जारा गाम होता है वो लोग आप आपको वीवी को अप्रोच करवाएं कि आपको बस वीवी आना चाहिए क्योंकि अगर वीवी आता है तो आप अट्वेशन करेंट कर सकता है जिसेंका मैंट पावर बचेगा लिए दूसरा कि चलिए आपकी कंप्टी ने नहीं बोला कि आप वीवी आया नहीं आया उसा कि अगर सेकेंड में आपका काम हो जाएगा जो काम आप घंटों में करें और साथ में एक्रिशी के साथ जैसे इसी एक्जाम को लेकि देखिए कि अगर इसी काम को मैं मैनुल करता तो अगर 100-500 सीट होती तो दो अर्र होने की चांसिस दें कोई सीट का डेटा चुट जाता जा कोई शिद्डा डेटा ड्रॉबल टाइब कॉपी टेस्ट हो जाता या कोई शिद्डा डेटा अधूरा कोपी टेस्ट हो जाता तो अगर हमने और क्रमेशन किया तो सारे कंडीशन अगर सही है तो प्रॉब्लम नहीं होगा ना सर तो आपके लिए बेनेफिट होगा कि आपके ऑफिस में काम फास्ट होगा और भी चीजे आप आरेमिक्स कर सकते हैं अपने वर्क से रुप रहते हैं ठीक है और भी चीजे आप एक रेलेटेट कर सकते हैं ए ए ऐपी आपल तरुआ अहां इसमें अंडू का पॉप्षीन ए इसमें एन अंडू का ओप्षिण तेके तो चलिए तो आपका प्रॉल्म समझ में आ गया अब चलिए बात को आपस आते वी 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 अगर एक फैक्ट्री है तो उसके अंदर तीन चीज बनते हैं पहला माइप्रोज दूसरा आता है फंक्शन मतलब की फॉर्मुला जैसे आपके सामने एक वी लुकाफ एक लुकाफ समीर जैसे फॉर्मुला होते हैं तो ऐसा क्यों करूं तो चलिए एक इंजामपल के साथ आपको समझाते हैं तो यहां पर आप देख पा रहे हैं कि मैंने अभी अभी डेटा लोट किया है और यहां मुझे पता करना है कि पूजा का कितना टोटल है बट पूजा का कितना है आपको अलग अलग शीट्स करना है कि पूजा का आपको बिलकुल सेम मेरा तो मुझे हर सीड का पूजा का लुकून बी गारेटा उत्था पहाना है पूजागा पॉलम भी करेट आओ अब इसके लिए एक्सल में तो फॉर्मूला नहीं है हाँ अगर लिटेश एक्सल है तो एरे या फिर एक्स टैक वी एस टैक जैसे चीजिए से कर सकते हैं लेकि तो कि लिए रहे हैं कि अगरे तो अगरे परी रिपीट करेंगे तो मैं चाहता हूं कि पूजा का डेटा बाकि जितने भी सीट में सब सीट से यहां आज है इसे केस में मैं यहां वीज्वल बेसिक्ट क्लिक करूंगा और यहां पर फंक्शन बना हूं क्योंकि यहां पर अलग-अलग है यहां बेट होना चाहिए फंक्शन की तरह इसलिए तो फंक्शन यहां पर मैंने और ऑल सम नाम का फंक्शन बनाना और यहां पर एंड एजे हमने इस्टिंग अब यहां पर हम लगाएंगे डिम और एजे लॉंग और यहां कि फोर और इपल टू चले शीट्स वान टू परीज़िए उपावाई कंसेप्ट होगा वन्टू शीट्स दॉट्स सब्सक्राइब और यहां पर हमें सिंपल चाहता है जो सम का फॉर्मुला है तो यहां पर आर इक्वल टू आर प्लस यहां पर अप्लिकेशन अब जो एक्सला फॉर्मुला होची है कॉल गरना हुए बस और भी सब्सक्राइब किया जा सकता है बाट में एक्सला का फॉर्म लाइं लिल ना हूँ आपके साथ कि क्या हो गया कि बैट्टी खत्म हो जाती है ऐसे ही फागल हो जाता है कि मैं बता रहा हूं मैं करके दिखा रहा हूं जो करके दिखांगा तो समझ में आएगा ठीक है मैं आपको पहले बताया है कि कोड समझेंगे कोशिस मत कीजिए कि कोड अगल समझेंगे तो प्रब्लम हो जाएगे और मुझे बी को बी पसंद करेंगा कि अभी आप कोड अभी सिखाया ही नहीं तो समझेंगे क्या फाइदा हो बस कंसेप समझा रहा हूं कि इसका इस्तमाल क्या करें और यहां पर हमने लगाया अब इस फर्मूला को रहन कीजिए यहां पर डेटा में आप इक्वल आगया इसको सेलेक्ट करें और नीचे ड्राइग कीजिए तो बाकी तो हमने एक नया फॉर्मूला और सम का नाम सा बनाया जो मेरे हिसाब से काम करता है तो क्या करता है कि इसके अंदर जितने भी डेटा है वो सारे डेटा में से पूजा की पॉलन बी का टोटल धूनके लाता है तो जैसे कि आप वी लुक अप लगाते हो वी लुक अप में क्या होता है फिक्स होता है कि एक ही सीट से डेटा उठाएगा रिपिटेट को नहीं उठाएगा क्या लैप टू राइट जाएगा ऐसे पॉल्म होती है ना अजर्व तो आप अपने हिसाब से वी लुक अपका वमॉला बना लुजिए तो आपको अपने हिसाब से दोंड करें कि मैं वह गर्षे नहीं संदोर्ण पहले से एक्सल के अंदर दी लुक अब काउंट इव वगद दले हैं उस फॉर्मुले को यूज करके आप अपनी साफ से जो फॉर्मुला बनाएं इसको डायेक्स इस्तमाल कर सकते हैं और या मायक्रों के अंदर भी स्थमाल कर सकते हैं कई बार हम कोडिंग की रिपूटेशन से बचने के लिए इस्तमाल करें कि मनना यह सब्सक्राइब करें पूर्मुला या जब भी आप फॉर्मुला या इसको बोलते है वीजल बेसिक एडिटर के अंदर में जब दालेंगे तो सब अपने आप आप आपको मैं अभी आप फोकस कीजिए कंसेप्ट में किया माइक्रो कियों इस्तमाल करेंगे फंक्शन कियों इस्तमाल करेंगे तीसरा आता है यूजर अब यूजर फॉर्म को देखके आप ऐसा कह सकते हैं कि आप अपने लिए कुछ सौफ्टर टाइप का बनवाना चाहिए जैसे यहां देखिए मैंने एक यहां बनाया वाँ जब इसे डबल क्लिक किया तो डबल क्लिक करते आप देखेंगे कि इस तरह का फॉर्म के तरह इस्तमाल है ना इस अब यहां पर जो भी डेटा डालके सेब करेंगे एक्सल पर चला जाए अब प्लोज यहां कीजिए तो यह आपका एक्सल फाइल आ जाएगा आपस तो यह जो हो से ऐसे चीज बनाना जो कि आपको पॉप इंटरफेस बनाने कामा जैसे यह देखिए मैंने जैसे फाइल ओपिन किया तो मुझे से पूछ रहा है लॉगिं करने के मोड़ आप यहां देखिए कुछ ऐसा सीट है कोई शीट नहीं है पर जैसे मैं यहां पर एड्मिन का लोग करूँगा कि देखिए यहां मैं हमें इंटरेक्ट दाल देखिए कि देखिए कि देखिए कि देखिए कि देखिए करेंगे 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 इस तरह कि देटा एंटी फॉर्म या पॉप आप या डेटा आप फाइंड करने सर्ट डेटा है यहां पर मैंने माले जो फाइव डालाज कि देटा कि देटा कि देटा कि देटा यहां कि देटा आते हो तो चेंज करना होता यहां देखिए पाइब में देखे यहां पर गोहन आ गया यहां पे टीपोर आ गया अपर यह डीक्टिवेटेड हो गया अब नूव आपस डाली डिगने डेटा आएगा इस तरह के चीजें हम यहां पर बना सकते हैं यूजर फॉर्म के काम होता है पॉप पॉप को बनाना क्या बनाना इसके तीन पॉड़क्त पहला है माइक्रो फंक्शन तीसरा है यूजर फॉर्म करूंगा क्लास के बाद वापस ग्रूप में डालूँगा ठेक है ना सब्सक्राइब करना चाहें तो आप ट्राइब कर सकते हैं कि अब है तो जैसे अभी में बनाया क्योंकि मैं इस फाइल को बंद कर रहा हूं इसकी वोडिंग में आपको देश्ट कीजिए तो आरा रहा है पेक्राउंड से एक लाइफ लास में एक दिक्कत होता है इसलिए बागी ट्यूटर जैने माइफ कर देता है कि मैं नहीं करता हूं तो कि यहां इंट्रेक्शन नहीं होता है इसलिए मैंने आपको दोनों वाट्सप पर देज दिये हैं कि फाइल को बंकर अब यहां पर बात करते हैं कि वीवियर प्रोगामिंग हमने देख लिया कि मैंक्रोज क्या होता वीवियर प्रोगामिंग का यूज कब करेंगा क्या ऐसे उठें और वीवियर कोडिंग के मैं शुरू कर रहें नहीं वीवियर मैंक्रोगामिंग का यूज दो केस में होता है पहला होता है रिप्टेट वर्ड क्या होता है रिप्टेट वर्ड ऐसा काम जो बार बार रिपीट होगा अब माल जिए कि आपके बॉस ने एक अब क्या होगा अगर उस डेटा का टोटल निकालने के लिए यूज करना शुरू करने तो प्रॉब्लम क्या होगा क्या में से नहीं होती आशी करने करने का कुछ स्टेप होता है पहले पर नाolve्स क्राइज करता ते किशकर यह लगा है कि मुझे बार-बार करना है हर दिन मुझे घंटा-दो घंटा-दर बिनट जो भी है आपका टाइम करता है ऐसे काम के लिए आप लिए माइक्रोगार्मिंग का इस्तमार कर सकते हैं तो तो भी विए करना पड़े ऐसे काम के लिए हम भी वी आपके प्रोगार्मिंग के सब्सक्राइब अधार बोली है कि अधार को अधार को यह एक को अधार कि अधार यह जैसे मैं लौन करता हूँ मेरे पस्को स्थ्थ रहला अगर्ट करता है तो अरांड लोग लोग ती विधार आपकी शोप सौगी तो मुझे वो डाटा अगर उनका फॉर्म करके बेज़ेंगे फिल करके यहां पिखान रखेगा जो फॉर्म बगड़ा पनाईएगा और फॉर्म सिफ आपके पीसी पीचल ठीक है या फिर आपके पास अगर कोई कि नेटवर्क ड्राइव है क्या कि एक आउनलाइन तो है नहीं कि सब्सक्राइब करेंगे या फिर माइंप्रोसॉप नया आया है यहां पर इसका कर सकते हैं आप एक तीम में है और आपके पास एक नेटवर्क ड्राइव जो कि इसका एपस सब्सक्राइब बेज़ते हैं तो ओ लोग इस फाइल को खोल के भरेंगे तो आपके सिस्टम में आजाएगा को कि यह लोकल पर सिस्टम पर काम करेंगा या जो इसके लिए यहां तो गूगल कॉम इस्तिमाल कीजिए या फिर आप एक्सल का पॉम इस्तिमाल पर उस डेटा को एक्सल के साथ लिंक कीजिए और जो करना है कंदीजी क्यों सब्सक्राइब लिए सब्सक्राइब लोग जीए निधी टीस्टें लेकर विश्यून मेरा पॉश्यक्राइब लेकिए पॉण करें पर आपने तो हो थो अच्ड़न कीबार को लेट पार किसी करतें परकेंगेंग हो इसा हो सब्सक्राइब सब्सक्राइब जोद्यों कर सकते हैं और हर किसी के पास एक्सेस होगा और हर किसी को यहां उनके PC में करना है तो मैंने बताया इस्तमाल दो किसमें करते हैं और दूसरा हाथ है लेंदी वर्थ एक ऐसा काम आया जिसको ब्रावर हमें यूज करना हो करता है उनक निसको प्रावस हर्या सभ्या इसको अ में प्रसक्परिय जचुँटार का थेको किससंए आàng chuck भावर शुटाये हम भातव प्रशवलाग दो ब्रेश होगेख दो उससे नहीं चाना है उसको भावराएध अवर्य शुटार करया पनेन इस अ सब्सक्राइब कर दोनों का या भी हेंडिंग से नहीं हो जाएगा देखिए जो प्रॉब्लम है उसकी सलूशन दी जा सकते सब्सक्राइब करें तो जो मैं अपना प्रोग्राम बनाने के जगह पर अपना एक जांपर देने के जगह पर आपका पर लेंगी तो भी आपकी क्लास नहीं हो जाएगी जब आपका प्रोड्जेक्ट चलेगा तो मैं आपके अंदर कोई प्रॉब्लम है तो बताइए आप अपने प्रॉब्लम सेर करेंगे हम उसी पर प्रोड़िक बना देगे करें को है टो है कि एक जांप्ल जाहिए देने के लिए जांपल चाहिए तो वे अपना मन से बनाएं जांपल के जिदगा है आपका अपक्र होटार्पन यह कुझा़ेटिक नहीं होती है लेकिए हां एत्ती परसें नैंटी परसें हो जाते हैं लेकिन देख लेगे सर्व प्रजेक्ट समय देख लेगे कुछ नहीं को जोगार पर निगली जाए राइट इन समय सब्सक्राइब क्या होना चाहिए मैं बताता हूं मैं सबकी प्रॉब्लम सब्सक्राइब तो क्या बूलना है बुल दा रहा था कि मेरे पास दो तरह के दो चीजों भी यूज करता हूं पहला सिच्वेशन में रिप्टेट वर्ट दूसरा लेंदी वर्ट मतले ऐसा काम में मुझे बार बार इस्तिमाल करना और लेंदी एक ऐसा काम आया जो एक ही बार है जैसे बांग लगे डेटा एक ही बार आपको क्लेट करना हों अब बार ही आती है कि प्रोगांमिंग हम किसके लिए यूज करेंगे देखे इसके दो सिच्वेशन है कि अगर आपको प्रोगामिंग अपनी ने इस्तवाल करना है तो आप अपने हिसाब से अपने पीसी पर करना है तो उसको कोई प्रॉब्लम नहीं लेकिन अगर ऐसे फाइल जो पॉब्लिक ट्रेवल हो रहें मतलब कि कई सारे लोगों को मेल पर भेज रहें तो वहां आप प्रोग्रामिंग डाले से इसके पीसी का रीजन नहीं है शथे होने के कारण जैसे आपका माईप스क्स्रीटे इसको Tea को और वहां पर वहां माईप्र करने के लिए अब सामने वाला बंदा जिसके अपने बेजा है अगर हो अगर माइप्रो ओपिन करेगा वहां पर उसको सिकूरिटी अलर्ट दिखाएगा और उसको माइप्रो अनेवल करने के लिए बोला जाएगा अब सामने वाला गंदा जिसको आपने फाइल भेजा है अगर ऑगर जानता है प्रोग्रामिंग के वारे में सब कुछ समझता है तो ठीक ह अगर मान लिजिए कि वह थैमिलर नहीं है प्रोग्रामिंग से एकसल पर थोड़ा बूद काम करता है तो ऐसे केस में क्या होगा कि आपको मेल और फोन करेगा बोलेगा इसके वायरस है या कुछ ऐसा है तो बोलेंगा नहीं नहीं को लेना पड़ेगा अपने कॉंफिडेंस में उसको पिस्वास दिरना पड़ेगा है तो कोड दला है आपका कुछ नहीं होगा आप यहां के इसलिए जब तक बहुत जहुरी ना हो तब तक आप किसी को मैक्रो लगा के फाइल ना देजिए किसी ने पूछाता है सवाल सवाल के जबाद मिल गया और दूसरा प्रोब्लम होता है कि आपका जो भी यह प्रोग्रामिंग है उस सिर्फ बेक्स्टॉप पे चलता है वेप पे नहीं चलता है अब कंप्टिंग अंदर में ऑफिस दिश्क्टिफाइव आ गया और ऑफिस दिश्क्टिफाइव का पेपर दिना गया जो कि बहुत सस्ता है कि बहुत सस्ता है तो ऐसे केसिद में कंपीन जो है एक सब्सक्राइब को आप करते यों कंवेज रही है वेप का वेव अउह को आई का वारो थे लिए आया है लेया के लिए आया डे Smash achieve कि लिए इसमें चैनल में तीन करन हूंग त déjà ay जो कि आपका डेस्टॉब और दोनों बें चलता है यह देखी दावाश के लिए प्रगाम दिख रहे हैं कि इसलिए आप किसी को भेजने से पहले अवाइट करें कि आप माइक्रो जो किसी को भेज रहे हैं वह आपका अग्रो यूज कर पाएगा नहीं करपाएगा उसमें प्रॉब्लेम आप अपने विवेक से काम करें अपको आपको बाद को मानता है तो आप लिखें और लगता है कि नहीं इसको ना बेजने या बहुत ज़रुड़ी है कि नहीं इसके रगज़ता कामी नहीं हो तो इसको आगे बड़े आपने बोला तो इस पावर पावर का स्किप्टिंग मिलेगा यह चलता है लेट के लिए बनाएगे लिए नहीं दिखेगा यह आपको आपको यह मिलेगा प्रिज्टिंग आपको यह पर आट्मेट अंदर मिलेगा और जिन्दा मत लिए नये अपके पास पुराणा एक्ष्ट वर्जन अधे आएगा नहीं चलेगा यह नहीं तो तो सब्सक्राइब कर वेव बर्जन है तो उसमें वो डिवलापर का अप्शल नहीं आएगा नहीं आएगा नहीं आएगा यह नहीं थ्री शिक्टिवाइब बर्जन की बात करता हूं मैंने यहां पर ओफिश किया लॉगिंग करूंगा आपना लॉगिंग अब यहां पर एक्सल बढ़ भूप दिख रहा है इसको मैंने क्लिक किया अब यहां एक्सल फाइल खुलेगा इस तर्व बढ़ जैंगा इसके अंदर जो है आपका प्रोगामिंग बर्ट नहीं करेंगा लेकिन सब्सक्राइब कोई अब यहां आपने एक्सल फाइल जो भेजा उसमें वीवी अगर लगा है ना तो इस पर पुलते हैं वीवी एक कंपोनेंट वर्क भी करेंगा लेकि उसी फाइल को जब वो सिस्टम भी कोलेगा तो वर्क करेंगा डाउनलोड करेंगा करना पड़ेगा और वन ड्राइव में डालना पड़ेगा उस वन ड्राइव को आपने अपने फोल्डर में मैट करना पड़ेगा अब यहां पर कोश्चन करते हैं कि हमें सीखने के लिए क्या करना हो तो सीखने के लिए जिन लोगों नहीं किया है उसको पहले करना होगा अगर आप सीखना चाहते हैं तो दो तीन आपको जानना पर आता है कि आपको बेसिक एक्सल की नोलेज होनी चाहिए आप बुलेंगे अपके ग्रूप पे मैंने एक यूटूब विडियो लिंक बेंग वेंग जा है जो कि 5 गंते के आपस गंते का विडियो आप एक बात चेक कर लिए इसमें कौन-कौन चीज़ा आता है कौन-कौन चीज़ा आपको नहीं आता है जो नहीं आता है उसको तुरी से प्रेक्टिस कर लिजिए जो आता है उसको स्किप कर दीजिए ठीक है तो जब भी कोई VBA प्रोगामिंग डारेक्ट में यहां सीखता है त आप लोग भी इसको एक बार देख लिए तो पहली प्रॉलम दो सल्व हो गए दूसरा चाहिए प्रैक्टिकल टाइम जैसे मैं आपको एक घंता प्रहा रहा हूं तक कमस्करम दो या तहाई घंते की प्रैक्टिस आपकी होनी चाहिए देखिए हम जो क्लास में यूज करते हैं जब रिपीट हो जाए मेरे खल से आपको समझ में आ जाए दैन हम क्या करेंगे उसको रिसर्ज करें रिसर्ज मतलब कि हो सकता है किसी टॉपिक के बारे में चार-पांस एक्जाम्पल मैंने दिया हो लेकि उसको बारे में और ज्यादा जानने की एक्छा है आपके अलगा है है में क्या करें आ अपके लिए रिसर्ज इंटरनेट वगघर पर आप रिसर्ज करें अ इंटरनेट पर रिसर्ज है और माल भी चीशिश चाहिए चाहिए पहला कि आपके पास एक्सल की नोलेज दूनी चाहिए तो इसके लिए आपको भेज दिया है अपने आपको सेल्फ चेक कर लीजिएगा दूसरा कि अब टाइम के लिए मैं कुछ नहीं कर सकता प्रैक्टिकल टाइम तो आपको खुट देना पड़ेगा कि आप सोचेंगे कि मैं सुझी तरे क्लाश वाइन कर लूँ पांदस कोश्चन पूछ दू इस तैट कर लूँ और शत्तनायन वहाण के कथा की तरह सुननू तो मैं वीवीएम एक्सपर्ट हो जाऊंगा यह आपका मजिया दिया आप सोते सोते नहीं जाकते जाकते ब्रहम में जाएगे चाय को फिलीजिए और हम पूट जाएगा ऐसा क्यों बोला हूं कि एक्सल जस्ट लाइक और यह चीज़ तो आप जानते ही हैं मैथमाटिक आलवेज निदे प्रैक्टिस अब यह बताने की जरूत लिए कि मैथमाटिक में हम लोगों का दिमाग कितना खपा है जो कि हिंदी में पड़ा था मैथ में चैंपियन था ठीक चला जब मैंने बीची जॉइन किया तो मैथ को समझ में नहीं आ रहा है अब मेरा पापा गुलना है कि यार तो मैथ में बहुत अच्छा है अच्छे एटिफाइम नंबर मैस में लेकर आया है तूशन से लेके और स हम इंगलिस में जो दिया त्टेंगल के लिवाम का मतलब में रिमिस इसका मतलब क्रूंते यृ इंगल क्या होता है कि और सक्षम्रस क्लरना हि प्राइब कर दिया है कि हम लोगों के आती थी लेकिन अब बिहार की इंगलिज तो पता ही उतनी होती थी जिसका टोटल मार्क्स हमारे जिसकी मार्क्स टोटल ना इड ही नहीं होता है उसमें पास पेल कि फर्त नहीं पढ़ने वाला है फिर भी हाट पास कर जाएगे आप सोचिए कि बच्चा जिसका मोटीव सिफ हाई स्कूल पास करना है क्यों इंगलिस बढ़ेगा इसलिए प्रब्लम हुई तो मैट अगर अच्छा है तो आप लोग मैट की तरह इसको आप यूज कर सकते हैं और मैट अच्छा है तो प्रगामिंग अच्छी हो जाती है तो सब कुछ जानते हैं चलिए अब यहां से थेओरिकल पार्ट के बाद हम बात करते हैं अगर मान सबसे पहले आपके पास डेविलेपड का लिए होना चाहिएं अब के वार्ट नहीं होता है इसको लाने के लिए आप को जाना लुगा पाइल के अंदर के अंद आपको जाना होगा करेंगे आप देखेंगे यहां पेट चला आए अब डेवलपर टाइब क्यों चाहिए नेविगेशन के लिए कि आप रावर वी माइक्रोज और वीविए के साथ नेविगेट कर देखना है तो कोडिंग पर क्लिक करूं कोडिंग वाला विंडो आ जाए लेकि इसतर ध्यान देखे जोड़ी नहीं है कि मुझे कोड देखने के लिए डेवलपर टाइब चाहिए ही चाहिए हम अल्ट एस्ट एलेवन प्रेस करेंगे फिर भी मैं ओर आ सकता हूं किसी फाइल के अंदर कोड देखना किसी और पीजी पे उसके डेवलपर टैब नहीं है है तो डेवलपर टाइड करके थी मत जाएं अल्ट एस 11 प्रेस कीजिए यह आपका वीवी एडिटर जो है फुल के चला है तो पहला काम क्या करना है पहला काम करना है वीवी डेवलपर टाइप को एड कर कहां से फाइल में नुवार के अंदर ऑप्शन के अंदर जो डेवलपर टाइड करना आ गया कि अधर अब कर सकते कर सकते हैं बिल्कुल कर सकते हैं पास्पर आज सकते हैं अब दूसरा चाहिए आपको कि आपकी माइको सेक्रूर्टी अनेबल होना चाहिए इसमें जाके बाइद इस नोटिफिकेशन इसको अनेबल गड़त अनेबल नहीं करेंगे जब भी प्रोग्राम रन करेंगे बाप बार बार पॉप आएगा आपको अनेबल करना पड़ेगा और हर बार आपको क्या करना होगा हर बार आपको प्रोब्लम प्रेट होगी साथ में आपके जो इवेंट माइक्रो प्रगामिंग यहां पर वर्ट नहीं करेंगे इसलिए आपको अनेवल करना परेंगे लेकिन करते हैं को माइक्रोफ का कुछ मैसेज देख यहां माइक्रोफ बोला है कि कैसे करेंगे तो यहां माइक्रो सिक्रूर्टी पर जाना है और यहां से अनेबल पर करना है पुझा जी कुछ बोलने आप सब्सक्राइब करना है सब्सक्राइब आपका अप्लिकेशन का सेटिंग इसे किसी फाइल को कोई लेना देना नहीं है आपने एक बार अपने अपना अप्लिकेशन अनेवल कर दीजिए तो आपके PC में नहीं आएगा दूसरे PC में फाइल ओपनों की तो आएगा यहां ाप्लिकेशन के सेटिंग बता रहा है किसी फाइल की सेटिंग नहीं आप्लिकेशन की सेेटिंग ming सेम करते है तो यहां पर क्या है कि यहां पर आया हुँआ है कि डैंजर def. तो अगर आपका अनेबल कर रहे हैं कि इस ध्यान रखिएगा कि किसी ने फाइल वेगा तो सोच समझ की ओपिन कीजिएगा तो कैसे पता चलेगा कि इस फाइल के अंदर कोड फाइल टाइप से अगर आपका फाइल है डॉट एक्सलेस एक्स फाइल कीजिए इसमें आपको दिकत नहीं है दूसरा होता है डॉट एक्सलेस एक्स एल एस एम इसको बोलते हैं माइक्रो एनेवल वर्ट या फिर हम लेशकते डॉट एक्सलेस जो पुरानी फाइल होती है हमारी पुर्ट थी वाली यह दोनों फाइल देटा और और कोड दोनों को कर्यारी करता है तो अगर आपने कोई भेजा आप देख लिजिए आपका फाइल जो है इस ट्रस्टेट बंदें में भेजा है तो आप ओपन कीजिए कोई दिकत नहीं है ठीक है ना या फिर आपको शक्त लग रहा है ओपन करना ज्रूरी है तो आप पहले सिक माइक्रो सिक्यूर्टी में जाए यहां पर इसको डिसेबल कर दें इसको करें एक्सल को री ओपन करके फिर फाइल को ओपन करें तो आपका कोड विना आपके प्रमीशन का रन नहीं है ठीक है अगर किसी ने भेजा इसको मत खो लिए क्योंकि यह इसमें सिर्फ कोड ही होता है किसी तरह का कोई डेटा नहीं होता है अगर खुलना जोड़ी है तो माइक्रो को डिसेबल कीजिए फिर ओपन लगे तो डिलीट कर देंग तो माइक्रो अनेवल डिसेबल का परसीजर समझ में आ गया ऊसके फैक्टर लिए आपने जब मैक्रों को अनेवल किया ना रीचे और यह आपकर उद्टिक है तो वह रहां लिए प्राइस अब्चेश्ट परक्राइब इंपोर्ट करेंगे लिए उसमें प्रस्ट तो यह दो चीज़ें जो आपको बताया यह आपको वन टाइम करनी है एक बाप इसी में सेट कर दिया तो नेक्स टाइम से करने की विरूरत नहीं है लेकिन जो दूसरा बता रहा हूं वह आपको हर बार करना क्या वह है यहां पर आपको उसरट आप से प्रिटा करने से पहले को सेफ करना कल न से बर्ट यह बर्ट रषाह करें है कि यह जी से admission किरें की आपने से लिक खोलते हैं कोडिंग करना शुरू करते हैं और उसी खुसी में को सेफ कर देते प्रिखॉल एक्सल वर्टू एक्सल वर्टू एक्सल वर्टू क्या हुआ कि जो कोडिंग आपने किया तो सब्सक्राइब करते हैं उनका एक कुश्चन आता ही आता है कि सर मैंने मैं को रिकॉर्ट किया रन किया चल गया फाइल को सेफ किया अब मैं ओपन कर रहा हूं इसमें हाई नहीं तो क्या गलती थी कि उन्होंने फाइल को एक्सल वर्क बूक में किसी युद्धे मैं समझाता हूं कि आप फाइल को सुरुआत में ही सेफ कर दीजर माइक्रो अनेवल वर्क बूक में ताकि नेक्स्ट टाइम आपको कंट्रोड एस करें और आपका एक आपसा ना हो एक बेली इंपोर्टेंट है है हुआ तो पद्धर की लगीर के अदरा गांट मार लीजिए वरना डबल टाइम मेनद करना पर जाएगा क्लियर है अब हम बात करते हैं कि प्रोगामिंग कैसे करें तो प्रोगामिंग के लिए हमें जाना होगा वीज्वा बैसिक पर क्लिक करेंगे तो इस तरह का वीवी एडिटर कुल किया है और मैं पहले बता दूँ कि इसको install करने की जरूरत नहीं है यह एक्सल के हर वर्जन के साथ आता है इनको install करने की जरूरत नहीं है और इस एलेजर ब्रेस करेंगे या developer में जाकि click करेंगे यह automatically आपको आ जाएगा आपको हर बार करने की जरूरत नहीं है इस्टॉल करने की जरूरत नहीं अब जब प्रगामिंग आएंगे तो क्या क्या आएगा सबसे परें जितने भी फाइल आपने पूल लखें उन फाइलों का लिस्ट आए जैसे यहां पर मैंने चंट्र एंड कर दिया और देखिया यहा है जित्ने भी फाइयल को लेंगे सारे फाइल का इस तरह से और फाइल के अंदर जितने भी ऑन नहीं सिट सोंगे ना और सीड का लिस्ट भी मीडि किसी सेट यहां पर डफाइल लिक करेंगगे लिस जिए कोड़ बिंडो और कोड़ बिंडो यही वीड ना पर की जाती और जो भी आप स्लेक्ट करेंगे यहां पर पॉर्पटी वार्ड में उसको अपको दिखा का जुसको सेलेक्ट करेंगी उसकी इसलेक्ट कि सेटिंग यह आने मतец किद्र Reachं करते यहां पे क्लिक कर दें यह आपको चीज़ें नेडिगेशन के लिए चाहिए ही चाहिए तिक है अब मालेजी कोड करने के लिए जाना है विज्वल बेसिक पे और जब विज्वल बेसिक पे इस तरह का विंडू आए इसमें आपको यहां पे प्रजेक्ट चाहिए और और नहीं है विए करने के लिए जिसके कोड़िंग करना उस पर डबल क्लिक करके आप जैसे कि मैंने यहां पर शिंपल कोड लिखा कि आर आर स्लैस यहां पर सब्सक्राइब सब्सक्राइब अब जब मैं रण कर सकते मैं यहां से भी रण कर सकता हूं यह एक्सल सीट के लेकिन किसी सीट के ऊपर कोडिंग नहीं करते हैं इसके दो प्रब्लम पहला प्रब्लम है कि आप इसके अंदर किसी और सीट का किसी और फाइल का रेफरेंस नहीं करेंगे करने के लिए हमें इंसर्ट करना है मोडूल मोडूल पर क्योंकि मोडूल जो है किसी भी फाइल और किसी भी सीट का रेफरेंस ले सकता है क्वास दूसरा प्रफ्ल में था है सिक्यूरटी कि हम सीट डिलीत करते रहते हैं चैसे इसलिए रही को करते हैं है करते हैं मोडूल में करते कि मोडूल जो है आपकी जो प्रोग्रामिंग उसको से रखता है तो ठीक है कि अब लुक्त करें तो चलेगा तो दुसरा को यह दिखना नहीं तो एक पर दिखना है जो लोग सिस्टम किये हुआ है एक छोटा सा प्रोग्राम बनाएं चलिए जो है ना यह प्रोग्राम बनाएं चलिए आप लोग कि दूरों मुवाइल पर बैठें तो नहीं कर पाएंगे और सिस्टम है तब कि यह अध्यार पर बाप जबते शारी मुट हो गया ध्यूरा बोलेंगे का बलना है करेंगे अपने बड़ा हो जाएगा अगर बड़ा हो गया इसका मतला समझ यह कि आपका कोड सही है बड़ा नहीं हुआ मतलब है कि कोड आपका पहने काई गरबर को स्मॉल लेटर में पहले आप वीजुल बैसिक को खोलें इंसर्ट के जाएं मोडूल को करें फिर सब लिखें फिर आलार थें पिर यहां पर मैसे बॉक्स मैसे बॉक्स सबका हो गया एक इस योग प्रॉब्लम है चले आप लोगों को हार्दिक बढ़ाए कि आपने अपना पहला माय को लिखा इसे तो सुगर है पर भी खा सकता हूं कि अब यहां पर हमने सब क्यों लिखा के बात करते हैं म dean hillary कि सबसे पहले यहां इंसर्ट में जाना है और मूडूल कीडल करके कती मौडी सब लिखना है सब यहां पर मैं सब भी सकता हूं या मैं लिख सकता हूं फबलिक सत और फिर नाम दीजिए माइक्रों का और आपको देखिए और नाम का माइक्रों रिस्लेक्ट करेगा तो यहां पर आपने माइक्रों को डिक्लेर किया तो पब्लिक सब कीजिए या फिर सब की लिए उससे भी चलेगा दोन से मोता या फिर इंसर्ट में आए यहां पर अट्यक्ट है और यह पब्लिक है और ओके कर दिजिए ओके सारा नाम को तो अलबी मैक्रो है नहीं लिए यहां पर पर सीजर यहां पर मैंने आर्टी के नाम से सब और पब्लिक करके ओके किया तो आप यहां जाने के बज़ाए खुद लिख सकते हैं कि ऐसे आप माइक्रों कर सकते हैं यह कुछ कर साहरा जैसे 1 नाम के दो माइक्रो नहीं हो गयर दूसरा कि माइक्रो नेम में किसी भी तरह का स्पेशल क्रेक्टर जैसे मैंने आप लिख दिया कि टेस्ट और टुड़े ए स्पेश दिया ना पर गलत है गलत दिया कि आप कहीं भी इसके अंदर डाइस प्लास मल्टिप्लाई इस तरह का माइक्रो नेम मतलब कि माइक्रो नेम के अंदर किसी भी तरह का स्पेशल क्रेक्टर नहीं होना चाहिए अंडर्सकोर तो इसके अलावा कुछ भी नहीं होगा यहां ते समझ में आ गया को दिक्कर कि आपका गलत है कि फाइल कहीं भी माइक्रो चलता है माइक्रो जिस फाइल मन्ता उस फाइल में चलता है या जब तक वो ओपे न है तब तक दूसरे लिए समझे इसके बारे में भी आपको बतांगा टाइप आप उस में आए यह तो आप इतना सम्मझें है कि माइक्रो फाइल पर होता है कै लिए इसको अच्छे इसको समझने लिए आपको टाइप ओफ मैं को सुना पड़ेगा जो कि अगली क्लास में इस क्लास में और इस पेस्ट नहीं होना चाहिए तीसरा जो आता है कि माइक्रो नेम आपका किसी भी तरह का अल्फा नुमेरिक नहीं दिखा है गलत यहां नहीं दिखाएगा इस माइक्रो का रण्ड नहीं नहीं कर पाईगा जैसे माइक्रो में जाहिएगा रण करने के लिए पहुंचगे ना कुद्क्राइज राजवन नाम का एक तो आपका माइक्रो से रफफ़ेंस पे कि इसलिए अब तीन करेक्टर को बलाओ को कि आपका यहां एकस एफ दी जो है तीन लेटर का होता है तर राजू चलेगा राजू वान चलेगा पर राज वन नहीं चलेगा राज ऐफ अब एक को मैं कर प्रतव संधूर करने का समझने हां इसने करेंगे और क्या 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 नहीं करेंगे तुर समंझने आ इक है तहब सबतब्स कि और कि दिद्धbung वैशNT क्या बुलिए कि यहां वाइट नहीं आता है यहां नहीं दिखाता है यहां इस दिख रहा है तो आप इस पर क्लिक कीजिए और फिर इंसर्ट में जाएए मोडूल किसे यहां पर देखिए इसके लिए आपको नहीं आया है तो यू के अंदर प्रजेक्ट एक्स्पॉलर को क्लिक कीजिए या कंट्रोल आर्ज का सौट कीजिए यह आ जाएगा फिर अब हो सकता है कि यहां पर ना एक वीच में आए तो उसको यहां से उठाके मूव भी कर सकते हैं हो गया ना खामका आप नराज हो रहे थे कि वहीं हो रहा है एक सल पर विचार एक विल्टी भी नहीं थी सब्सक्राइब कुछ मैक्रोज बनाते हैं कुछ छोटे-छोटे मैक्रोज बनाते हैं फिर लिस्ट और मैक्रोज आपको भी दूंगा ठीक है ना जैसे कि मैंने सब्सक्राइब अभी आगे किसे मिलिएगा अभी फिलाल मत समय नहीं सकते उसको बता के टाइम और इनर्जी क्यों बेश कर आपका भी अपना अखामका आपके दिवार में क्लास पर कन्फीजन रहेगा कि सब्सक्राइब क्या तो फिलाल अभी आप उसना ही जाने है ऐसा नहीं कि मैं बताऊंगा नहीं को खतम होने से पहले आप से पूरा इंपुट लूँगा कि बताइए मैंने सब्सक्राइब तोपिक खतम होंगे आप बताइए कौन सा टॉपिक में समझ में नहीं आया दुबड़ा पढ़ना है या कौन सा टॉपिक अरसा लगता है कि मैंने पढ़ाया नहीं कि आपने पढ़ाया तो उस दिर में आया नहीं तो हमें सब्सक्राइब मैं करेंगे 23 मैं किया तो किसमें करेंगे तो यहां पे हमने बोला यहां पे अब इसको जैसे के माल जोड़ना है तो मैं दो तरीके से लिख सकता हूं एकवल टुटे एंड और वी इकवल टू फाइड और सी इकवल टू ए प्लास बी ठीक है और एम एस जी के अंदर एम एसी बॉक्स के अंदर सी को डालिए अब इसको रंड कीजिए यहां से भी रंड कर सकते हैं यहां पर 15 दिखा दिया पर कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं उनको एरर आयर क्यों क्यों कि मैंने इसको डिफाइब बीज़ी को डिफाइन नहीं किया तो लोग क्या करेंगे तूल में जाके यहां अबजेक्ट यहां पर ऑप्शन के अंदर यह दिखेगा रिक्वार वेरेवल ए अंचेक्ट होना चाहिए अगर यह चैक्ट है इसको डिफाइन करना है इसको अंचेक्ट कर दीजिए ठीक है चेक्ट मत रखिए यहां फिर आप इस माइक्रों को ऐसे भी लिख सकते हैं सब्जेक्ट ए एक्स अंडर्स्कोर टू राइक के रोकिंग क्लोश यहां मैंने कर दिया एक यहां जी वाक्स और इसके अंदर डाल दिया मैंने 10 प्लस 15 तो मैसेज में आपको देखिए 25 आजाए तो आप इस में थर्ड से बनाए या इस में थर्ड से आपकी बड़िपन करें तो अभी मैं आपको एक नोटपैड की फाइल भीज रहा हूं और यहां देखिए इस क झालों मनितना इसा जोब काप्य पेस्टर नहीं करना है है अजो भी छोब बोलते ना बिद्ध्य लोगम बिद्यकिस नहीं कहते। आप सभी ने खाई होगहीं बिद्यकरां का यहें एक पर और खा लेज़े तो इसको टाइप करना इसको इसको कॉपी पेस्ट नहीं करना आप इसलिए बोलाओ कि जब तरह टाइप नहीं करेंगे तब आप बीवियर प्रोगामिंग से फैमिलर नहीं होंगे इसलिए जो एक्जाम्पल मैं दे रहा हूं उनको टाइप करना है अब यहां पर देखिए मैंने यहां पर दिया हुआ है मैसे बॉक्स में एक डारेक्ट प्लाइब किया हुआ तो एक और टू को डालिए ए और बी पर औ आप छोठी दिनितों करते हैं हों स沒關係 थो आपको ऊंदर से कॉंफिजेंस आ ऑगे कि हाँ नि आतरी कर सकते हैं विए तो ये मैं आपको दे रहा है तो जादा हैड़ा बर लोगो तो आज की क्लास में यहीं ते